नमस्कार नियूस्टोडी फोर देख रहे हैं आपके साथ महुरश्मी बुलिटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी सियासी खबर से तो मौसुन सत्र का आठवा दिन है और संसद में आज भी हंगामे के पूरे आसार है मनेपुर और दिल्ली अध्यादेश पर संसद में गतिरोध बरकरार है तो विपक्ष उम्मीद है कि आज पहले से भी जादा आक्रमक होगा दो मुद्दे हैं मनेपुर और अध्यादेश और इस पर क्या होगा आज आर पार ये देखने वाली बात होगी तो इंटिया डेलिगेशन के संसद दो दिवसिये मनेपुर दौरे से लोटे हैं और देखिए आज इसको लेकर एक बैठक भी हुई और इस बैठक के दौरान संसदों ने अपने अनुभव साजह किये जो मनेपुर में अनुभव उनको मिला जो हालात बने हैं वो हालात यहां पर आज डिसकस करने की कोशिश की गई है और इसको लेकर आक्रम खेविपक्ष दूसरी बड़ी खबार दिल्ली अद्यादेश ते जुड़े बिल पर बड़ी खबर है ये तो संसद में एंस्टी दिल्ली संशोधन बिल आज होगा पेश एंस्टी दिल्ली संशोधन बिल पर अमित्र शाह का ये बयान सामने आया है आज लोग सबा में पेश होने वाला है दिल्ली अध्यादेश बिल तो जिसके उमीद की जा रही थी बहु प्रतिक्षत अध्याद दिल्ली अध्यदेश ते जुड़ी बिल पर हम ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं दिल्ली अध्यदेश ते जुड़ी बिल पर हम ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं दिल्ली अध्यदेश से जुड़ा बिल पर हम ये बड़ी खबर आपको बता रहे है दिल्ली अध्यदेश से जुड़ा बिल आज पेश हो सकता है और इसी बात पर आपत्ती जिताते हुए रागव चड़्ड़ा जो की आमाधी पार्टी के सांसद हो ने कहा कि एक-एक सांसत के लिए अरविंद करिवाल करी मशक्कत कर रहे हैं कल एक बड़ा कारिकरम है पुने में जहां पे लोकमान इतिलक एवार्ड प्राइम मिनिस्टर को दिया जाना है सरत पवार के हाथों और सरत पवार को अरविंद करिवाल अंडरोध कर चुके हैं कि वो इस सत्तापक्ष के साथ जा रहा है बड़ी बात यहीं कि आपने खुद ही जिक्र किया अरविंद केशिवाल का किस तरह से उन्होंने समर्थन चुटाने के लिए कश्मीर से लेकर के कन्या कुमारी तक माप लिया कितने राज्यों का उन्होंने द्वारा किया तो क्या लगता है आपको इसका परिणाम मिलेगा अर्विंद केशिवाल को और साथे साथ जो वयए सार जगन महन रिडवी की पाटी है भी जनता दल है अभी तक का साफτόर और सामने नहीं आ पाज़ेंगे जगन महन रिडवी की पाटी का से स्ताफory पर सामने आ गिया है कि दिल्ली ओ